नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब, मैं हूँ आपका दोस्त तनीष, दोस्तों आज मैं अपने गार्डन में लगने वाले कई सारे हिविसकस प्रांट्स दिखाऊंगा, सबसे पहले देखिए कि यह मेरा औरेंज कलर का जो और फिराइटीज का जो हिविसकस है वो है, तो द मेरे 8-nec pot में लगे हुए हैं, मैंक्सिमम मेरे 8 inch के pot में ही लगे हुए हैं, 8 inch से बड़ा pot मैंने इनको नहीं दिया हुआ है एक ये वह यलो कलर का आप देख सकते हो, ये 6 inch pot में लगा हुआ है पीछे साइट प्लास्ट में ही, देखे मैंने कुछ दो लगा रखे हैं यह देखिए यह एक मैंने जो है जो पानी वाली जो गंगा जलवारी है वाई बोटल होती है हमने उसमें लगा रखा हूँ देखिए इसमें काफी छोटा पौधा है लेकिन भर करके बट्स आ रही है और पड़े इससे बहुत सारे फ्लार उतारे जाते हैं हर डाल पे से फ्लार इसमें काफी और प्लार पीछे से अने एक सारे को बेर शादिे था संसे ने में हरे हैं तो और हर ब्रांच में एक एक बड्स आ गई है इसके साथ ही देखिए कि यह hybrid variety का भी लगाया हुआ है मैंने जो वेरिगेटेड होता है वो वेरिगेटेड नहीं वेरिगेटेड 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 में इसमें green plus light green और white color में आता है एक मैंने यह ground में लगाया हुआ है जो तो बिल्कुल सीथे लंबा चला ही जा रहा है दोस्तों मैं इसको उपर से कनोपी टाइट सा बनाने के सोच रहा हूँ तो मेरे हिसाफ से बहुत बड़ी है तरीके से grow हो रहा है दोस्तों अभी तक इसमें flowers नहीं आ रहा है लेकिन मुझे अभी नहीं पता है किस कलर में होगा दोस्तों यह plant है जो इसको भी मैंने cutting सही लगाया हुआ है इसके भी मुझे भी size नहीं पता है एक यह मेरा plant है जिसमें जुमका विराइटी का orange कलर में आता है इसका red मुझे मैं धून रहा हूं मुझे red विराइटी नहीं मिल रह है इसके पीछे देखिए एक यह मैंने लगाया हुआ है जो जिसमें काफी साही बर्ट्स आई हुई है बहुत छोटा साही plant है दोस्तों लेकिन बहुत अच्छी तरीके से इसमें फ्लार्स आ रहे हैं उसके फ्लार्स का size बहुत बड़ा होता है pink color में आता है एक दोस्तों य यह मेरा plant है जिस पे मैं grafting करने के लिए बना रहा हूं कि से Chapter कर ओंगा और देखिए इसमें मैं नीचे इसमें air layering भी किई होई है यह देखिए आए रहा है दोस्तों मैंने मिष्टी नंदी से जो है खरीदा था बेंगलोर की कलकत्ता की सेलर है लेकिन उन्होंने मुझे बेकूप बना दिया बिलकूँ फ्रॉट शेलर है उन्होंने मुझे यलो कलर कह करके प्लान्ट दिया से लेकिन इसमें तेके डीप रेड़ आ रहा है बहराल मैं इसको उखाड करके फेकने वाला हूँ मुझे नहीं चाहिए है और दोस्तों अगर बात करें तो इसके पीछे देखिए ये एक जिसमें औरेंज कलर में आता है फ्लार दोस्तों ये वही औरेंज कलर वाले की ही विराइटी है ये चोटा साई प्लांट लिके इसमें काफी अच्छे तरह इस प्लार आ रहा है एक दोस्तों ये मुझे एक कटिंग मिली थी कहीं से बिल्कुल डीप रहा डीप महरून कलर का इसमें प्लार दाता है देशी प्लांटी है और दो मैंने इसके भी कटिंग लगा दी है दोस्तों एक देखिए येलो कलर वाली विराइटी है जिसमें बीच में रेड डॉट होता है वह आला देखिए मैं इसको काफी बूब बॉल टाइप का सेप देरे की कोसिस करना हूँ इसको काफी में सकसेट भी हो चुका हूँ इसमें बालसम लगे हुए है बालसम तो दोस्तों भर करके फ्लार कर रहे हैं मैंने सारे के लबब अटार ले एक डली ये लबब बालसम उता रहे है पीछे देखिए मेरा फ्वाइट कलर का एक हिविसकस है जो की काफी अच्छी तरीके से ग्रूब कर रहा है ये भी आर्ट इंच की एक पॉट में लगा हुआ है प्लस आगे देखिए हमारा एक ये मैंने अभी किसी फ्रेंड के लिए एक लगाया हुआ हुआ है प्लांट और ये प्लांट तो मेरे प्लांट से भी जाद अच्छी तरीके से देखिए ग्रोथ कर रहा है आप देख सकते हो कितनी अच्छी बड़ी बड़ी लीप्स आ रही है ये जो देखिए देशी वाली वराइटी है जिसको मैंने ग्राफ्टिंग करने के लिए रखा हुआ इस पर मैंने बहुत सारी ग्राफ्टिंग भी करी हुई है मैंने कई बार वीडियो भी डाले है लस देखिए एक ये वही वाली वराइटी है जो यलो वाली जो उधर सा यह mother plant है जिसकी मैंने ऊपर आपको दी रेड गलर वाले दिखाया यह उसका mother plant है तो प्रगी कटिंग मैंने इसकी कर दी थी तो बहुत चोटा सा बहुत चोटा हो गया है दोस्तों यह मैं regarding कुछ प्लार से अगर आपको अच्छा लगा हो तो हमाई चैनल को subscribe कीजिए अगर बाइड़ बाइड़ ये